मित्रों आज आप अपने पसंदीदा चैनल पर देख रहे हैं एनिकट यह एनिकट जो है वो पानी का संचेस्तान है और जल्द समर और जल्द सनरक्षन के लिए यह बहुत ही जरूरी है आप देख रहे हैं इस तरह से यह पूरा खेतो का पानी वर्षा का पानी यहाँ पर आ और आकर कि यह इखटा हो जाता है इखटा करके यह पर एकत्र करके और यह जब और फिलो होने लगता है तो आगे के लिए अनिकट खेतों के लिए चला जाता है यह जो वर्था का पानी है यह बहुत ही कामका इस से जीवों को भी रक्षा मारत याँक prey जीवन की आवशक्त जल का धर्ती में प्रवेश करना और इस छेत्र में जो जल का समर है वो भी संबब हो पाना यह इसी के द्वारा हो पाता है आप देख रहे हैं कि किस तरह से यह जल समर हो रहा है पेडों पर पक्षी भी कलरव कर रहे हैं पानी दर्ती में रिस्ता भी जा रहा है जल का इस्तर उचा होता जा रहा है जिससे कुओ का इस्तर नल कूपों का इस्तर उचा हो रहा है और इनका इस्तर उचा होने से भूमी में जो दोवन है उसको भी सनरक्षर मिलता है और ऐसी स्तती में हम देखें तो जल का समर होना भी जरूरी है और जल समर होगा तो यी धर्ती का विकास भी होगा यह जल समर विकास ए निकट का बनाना विर्थ बहते वे जल को रोकना दिवार बना करके जल को रोका गया है अतिरिक्त जल जो हमारे फोटोग्राफर मिश्टर दिनेश सैनी असोग सैनी दोनों हमारे साथ हैं और आप देख रहे हैं कि किस तरह से यह दिवार के दूसरी तरफ जो अतिरिक्त जल है वो आ गया है वहाँ भी फिर तीसरी लेर भी बनाई गई है कि बीच में भी पानी खटा रहे पसुपक्षी भी उसको समय समय पर पीते रहे नाने दोने का भी काम चलता रहे क्योंकि ग्रामीन जन है उनकी देनिकाव शक्ताओं की भी पूर्ती होती रहे और उसके बाद में जो अतिरिक्त जल है वो आगे चला गया है मित्रों जैसा आप देख रहे हैं यह जो आगे का पाड़ है खेत नीचे है उन नीचे खेतों में भी सिचाई की सुविदा मिल जाती है और यह बहुत ही उप्योगी थावित होता है यदि एनिकट नहीं होता तो यह वर्सा का जल गर्थ रूप से बहकर चला जाता और गर्थ रूप से बहकर नहीं जाए उस इस चैनल के माध्यम से एनिकट को जानने का प्रियास किया आप देख रहे हैं तो छोटे छोटे पक्षी नहीं केवल दो ही नहीं नहीं जाने कितनी चिडियां कितने पक्षी यहाँ पर आनंद ले रहे हैं कलरव कर रहे हैं जल है तो जीवन है जल है तो मनुष्य का जीवन नहीं नहीं जीव जन्तों का जीवन है इस क्रसी का भविश्य और जल नहीं है तो कुछ भी नहीं है इसलिए ही कहते हैं कि जल जो है वो हमारा भविश्य और जल इस तरह से हमने नहीं बचाया उसका विकास नहीं किया जमर नहीं कर पाए तो हमारा जीवन भी व्यर्थ बन जा में हम जल के लिए बूंद बूंद करके तरसेंगे अतजल को बचाना बहुत आउशक है मित्रों इस चैनल के माध्यम से आपने इस जानकारी को हंसिल किया अपना मुल्य समय प्रदान किया धेर्य पूर्वक इसको सुना